दोस्तों, पिछले वीडियो में बहुत लोगों ने मेरे सवाल किया था कि जो हम छत में अपना सीमेंट मोर्टार का जो प्लास्टर करवाते हैं तो प्लास्टर वहाँ ना करा के डायरेक्ट हम अपने छत में POP का प्लास्टर करा सकते हैं। या फिर बहुत लोगों ने मेरे से ये भी सवाल किया था कि हम POP का भी प्लास्टर ना कराएँ, डायरेक्ट अपने छत पे पुट्टी मार दें, फिर उसके ऊपर पेंट करा लें। तो ये वीडियो खासकर इसी के ऊपर होने वाला है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको पूरी डिटेल में बताऊँगा कि अगर आप डायरेक्ट अपने छत पे POP का प्लास्टर कराते हैं तो उसमें क्या फ़ायदा, क्या नुकसान है। और वहीं अगर आप डायरेक्ट POP भी नहीं कराते हैं, डायरेक्ट आप पुट्टी उस पर करवा के फिर पेंट कराते हैं तो उसमें आपको क्या फ़ायदा, क्या नुकसान है। तो वीडियो को आप पूरा ध्यान से ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो की डिटेल में शुरू करते हैं। तो यहाँ आप देखिए कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा कि जितनी भी दीवारें हैं, दीवारों पे हमने प्लास्टर कराया है, लेकिन जो छत है, छत पे कोई प्लास्टर नहीं किया गया है। तो छत पे क्या है कि अगर इस तरीके से आप देखते हैं कि छत में जो हम ढलाई करते हैं तो उसके लिए या तो हम प्लेट्स वगैरह उसमें इस्तेमाल करते हैं शटरिंग के लिए। तो प्लेट्स क्या होता है कि उसका जो एक एक प्लेट फिर दूसरा प्लेट जो हम लगाते हैं तो उसके बीच में ज्वाइंट आता है, या फिर प्लाई बोर्ड ही आप इस्तेमाल करते हैं तो दो प्लाइयों के बीच में ज्वाइंट आती है। तो कई बार क्या होता है कि उस ज्वाइंट से आप देखिएगा कि जो हमारा कंक्रीट होता है, जो मसाला होता है, वो थोड़ा सा वहाँ से नीचे हो जाता है, या कई बार क्या होता है कोई प्लाई या कोई प्लेट हल्की से बैठ जाती है, तो जैसा आपको छत में दिखाई दे रहा है कि वहाँ अंडुलेशन हो गया है, छत बिल्कुल प्लेन नहीं निकला है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि अगर हम वहाँ पे पुट्टी करेंगे तो देखिएगा कि छत में जो डायरेक्ट हम पुट्टी यहाँ अप्लाई किए हैं तो वहाँ पे पुट्टी में पूरी आपको फिनिशिंग नहीं मिलती है छत की। आप देख रहे हैं कि छत में बहुत सारे आपको अंडुलेशन दिखाई दे रहे हैं। पुट्टी आप एक कोट लगा ले, दो कोट लगा ले, तीन कोट तक लगा ले, लेकिन जहाँ पे आपका बीम अगर थोड़ा सा अगर बीम का जो साइडें हम लगाते हैं, जो हम उसमें लकड़ियाँ इस्तेमाल करते हैं बीम की ढलाई के लिए, तो वो भी थोड़ा सा अंदर बाहर हो जाती है। तो वहाँ से क्या है कि हमारा मसाला बाहर निकल जाता है या थोड़ी सी बीम आगे पीछे हो जाती है, तो उसमें वो प्लेन नहीं निकला हुआ है। फिर आप देखिए कि जो छत है, छत में भी आपको ज्वाइंट पे दिख रहा होगा कि पुट्टी लगाने के बाद भी ज्वाइंट पे आपको वहाँ पे डबक दिखाई दे रहा है, यानी कि जो छत है ऊपर नीचे दिखाई दे रही है। तो अगर ऐसे आप कर रहे हैं तो फिर क्या है कि आपका छत तो वहाँ सफ़ेद हो जाएगा पुट्टी में, पेंट में आप कर लीजिएगा उसको कलर, लेकिन फिनिशिंग आपको दिखाई नहीं देगा। तो वो क्या है कि आपके घर के सुंदरता वहाँ पे ख़राब कर सकती है। प्रोटेक्शन की बात की जाए तो देखिए, प्रोटेक्शन पुट्टी से ऐसा नहीं है, जो प्लास्टर आपको प्रोटेक्स प्रोटेक्शन देता है अलग से एक कोट उसमें अप्लाई होता है प्लास्टर का, तो एक आपको क्या है कि लेयर दे, लेयर आप अलग से एक चढ़ाते हैं सीमेंट का, मसाले का, तो क्या है कि आपको छत का तो प्रोटेक्शन देता ही है, मजबूती को बढ़ाता ही है। लेकिन अगर आप डायरेक्ट पुट्टी अप्लाई कर रहे हैं तो आप चलिए सफ़ेदी तो कर दे रहे हैं, लेकिन जो छत का स्मूथनेस होना चाहिए, जो फिनिशिंग होना चाहिए घर की, वो नहीं मिलती है। तो अगर आपको इसके नीचे सीलिंग करनी है तो फिर फिर False Ceiling अगर करनी है तो आप इस कंडीशन में डायरेक्ट पुट्टी अप्लाई करके False Ceiling कर दें तो वो तो अंदर छुप जाएगी, कोई बात नहीं है। ठीक है तो आप ऐसा कर सकते हैं, ऐसे करके आप जो प्लास्टर का कॉस्ट उसमें आने वाला था वो पैसा यहाँ पे करीबन आप पूरे घर में जो प्लास्टर आप कराते हैं सीलिंग में तो कम से कम आपका वहाँ पे चालीस से पचास हज़ार रुपये लग जाते हैं एक हज़ार स्क्वायर फीट के घर में। तो यहाँ पे आप चालीस से पचास हज़ार रुपये बचा सकते हैं, दस से पंद्रह हज़ार रुपये का पुट्टी में पेंट में आपका काम हो जाएगा तो बीस से तीस हज़ार रुपये बच जाएँगे, लेकिन फिनिशिंग आपको नहीं मिलेगी। वहीं दूसरी चीज़ क्या है कि बहुत लोगों ने मेरे से पूछा था कि डायरेक्ट क्या हम इस पर POP का प्लास्टर कर दें। तो देखिए, ये मैंने बहुत जगह करवाया है, जितने भी यहाँ पे काम हुई है, जैसे आप देख रहे हैं कि POP की प्लास्टर डायरेक्ट इस पे अप्लाई की जा रही है और प्लेन छत पे जैसे कि आप देख रहे हैं कि इस पे अगर हम डायरेक्ट वहाँ पे POP लगा देंगे तो POP भी हमारी वहाँ से छोड़ सकती है, कुछ सालों के बाद वहाँ से वो पपड़ी बन के नीचे गिरने लगती है। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं कि POP में कैसे क्रैक आ गई है, वो नीचे गिर रही है। तो क्या है कि ये भी आपके साथ हो सकता है। तो उसके लिए आपको करनी क्या होगी कि सबसे पहले जो छत है, छत में टाचा मारना पड़ेगा। छेनी हथौड़े से आप कर लें, छत की चीपिंग भी हम उसको बोलते हैं, हाकिंग बोल लें अलग भाषा में, यानी कि छत को आपको रफ बनाना पड़ेगा। ग्राइंडर से आप उसको रफ कर सकते हैं, छेनी हथौड़े से रफ कर सकते हैं। जब बिल्कुल रफ हो जाए तब आप उसको क्या करें कि POP उसमें अप्लाई करें। POP लगाने से पहले, POP का प्लास्टर करने से पहले एक चीज़ और आपको ध्यान रखना है कि POP जो है प्लेन छत पे आपका टिकता नहीं है, तो इसलिए आपको प्लेन छत को तो रफ करना ही है। और POP जो लगाएंगे आप अच्छी क्वालिटी का, अच्छे ब्रांड का होना चाहिए। मार्केट में जो लोकल POP मिलती है उसका स्ट्रेंथ ज़्यादा नहीं होती है, वो आपको कुछ दिनों के लिए सही रहेगी, लेकिन वहाँ पे क्या है कि वो निकल सकती है कुछ कुछ सालों के बाद। तो ये सब चीज़ें दिक्कत होती हैं।
तो अगर आप
छत में हाकिंग नहीं करवा रहे हैं, चिपिंग नहीं करवा रहे हैं, तो मार्केट में ये बॉन्ड प्लस जो आपको मिलती है, ये आपको POP से पहले क्या करना है, पूरे छत पे पेंट की तरह उसको अप्लाई करना है। उसको अप्लाई करने से पहले आपको क्या करना है कि इसको अच्छे से आप जो डब्बा है उसको मिक्सिंग करें। मिक्सिंग कीजिएगा तो देखिएगा कि नीचे उसमें आपको दिखाई देगा कि जो बालू जैसे हमारा होता है, जो रिवर सैंड होती है, रफ होता है वो, वैसे ही उसमें डाला हुआ रहता है, वो मिक्स किया किया गया रहता है। तो उसको आप मिलाएंगे, फिर उसको अप्लाई करेंगे तो पूरा छत आपका रफ हो जाएगा। फिर उसके ऊपर से आपको POP अप्लाई करनी है। POP जो लेनी है आपको सकरनी या त्रिमूर्ति की कंपनी की जो POP आती है वो आप लगा सकते हैं। तो दोस्तों POP करके भी हम अपने पूरे छत को स्मूथ बना सकते हैं। POP से हम आराम से जो छत में अंडुलेशन होती है, बीम जो ऊपर नीचे हुई है, छत जो ऊपर नीचे हुई है, हल्की फुल्की आपको छाँट लेनी है पहले ग्राइंडर से या छेनी हथौड़े से, उसके बाद उस पर POP लगा देनी है। उसके बाद जो भी कलर आप चाहें उस पर करवा सकते हैं। तो इस तरीके से हो सकता है। ये दूसरा मेथड था। अब उसके नीचे आप चाहे तो False Ceiling करा सकते हैं। लेकिन दोस्तों मैं ये बता दूं कि अगर आपका मान लीजिए कि लास्ट छत है, जैसे कि आपका इसके ऊपर अब घर नहीं बनना है, तो अगर वहाँ पे क्या है कि हल्की फुल्की भी आपके छत पे पानी लगती है या छत में मॉइस्चर आता है या कहीं से हल्की फुल्की पानी टपकने की समस्या है, तो अगर वहाँ पे आपका अगर मान लीजिए छत का स्लोप सही नहीं है, पानी फंसता है, तो अगर वहाँ पे आप POP अगर छत में लगाए रहेंगे नीचे और अगर छत में कहीं से आपके मॉइस्चर आ रही है या हल्की फुल्की सीलन आ रही है, पानी आ रही है, तो POP जो है वहाँ से धीरे धीरे छोड़ना स्टार्ट कर देगा, वो निकलना वहाँ से शुरू हो सकता है। तो इसलिए इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है कि POP अप्लाई करने से पहले आपको पहले ऊपर का जो छत के टॉप सरफेस है वहाँ पे आप स्लोप को सही करें, उसमें जो भी आपको वाटर प्रूफिंग का ट्रीटमेंट करना है वो सही करें, उसके बाद आप POP का प्लास्टर करें तो आपके लिए बहुत लंबा और ये एक सक्सेसफुल चीज़ रहेगा। अब दोस्तों उससे भी बेटर एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि मान लीजिए कि आपका सब छत पे आपने सब कुछ स्लोप सही करवा लिया, सब कुछ आप ऊपर ढलान पानी नहीं फंस रहा है, सब कुछ सही है आपका, तो फिर आपको क्या करना है, ना ही आप पुट्टी का टेंशन में रहिए कि मैं पुट्टी करवा देता हूँ छत में, ना ही आप POP के टेंशन में रहिए, आप उसको वैसे ही छोड़ दीजिए जैसे कि छत की हमारी ढलाई हुई थी। और आपको फॉल सीलिंग, जो POP की हम फॉल सीलिंग करते हैं या फिर पीवीसी की फॉल सीलिंग आजकल जो लगाई जाती है, तो फॉल सीलिंग हमारी जो छत होती है, छत से छः से पाँच से छः इंच नीचे हम लगाते हैं, तो पाँच से छः इंच नीचे करके आप पूरे फॉल सीलिंग करा देते हैं, जो कि आजकल सभी घरों में होता है। तो फॉल सीलिंग से जो ऊपर की छत थी वो आपकी छुप जाएगी, तो वहाँ पे फिर आपको कोई खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, ना ही पुट्टी अप्लाई करनी है, ना ही POP अप्लाई करनी है। जो आप वहाँ पे कॉस्ट लगाएंगे उसी कॉस्ट में आप यहाँ पे थोड़े से और पैसे में फॉल सीलिंग करा लेंगे, तो घर की सुंदरता तो बढ़ेगी ही, साथ में जो उसकी लाइफ है वो लाइफ भी अच्छी रहेगी। जो घर का एयर सर्कुलेशन है, जो घर में आपका ज़्यादा गर्मी अगर आती है ऊपर के छत से, तो जो फॉल सीलिंग होती है वो गर्मी को भी रोकती है। जो POP का हम फॉल सीलिंग बनवाते हैं तो अच्छा हीट इंसुलेशन का काम करता है, गर्मी कम हो जाती है, टेम्परेचर घर की कम कम हो जाती है। तो ये जो दो तीन तरीका मैं बताया वो चीज़ आप कर सकते हैं। फिर ये सम, इस वीडियो को डिटेल से आप देखिए, समझिए, फिर आपको जो भी मेथड अच्छा लगे आप मुझे सवाल कीजिए, मैं आपको उसका जवाब दूंगा। तब जाके आप डिसाइड कीजिएगा कि आपको अपने घर में क्या कराएं और क्या कराना बेटर रहेगा। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा।